जय हिंद दोस्तों, welcome to GK classes. इस वीडियो में हम लोग एक और वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, कुल 321 पदों पर वैकेंसी निकली है। ये वैकेंसी कहाँ निकली है? तो ये वैकेंसी परमाणु खनिज अन्वेषण एवं अनुसंधान निदेशालय में निकली है। कौन कौन से पदों पर है? तो जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर का पद है, असिस्टेंट सिक्योरिटी ऑफिसर का पद है और साथ ही साथ सिक्योरिटी गार्ड का भी पद है। ठीक है, नौकरी आपको कहाँ मिलेगी? तो ऑल ओवर इंडिया कहीं भी आपकी ज्वाइनिंग की जा सकती है। आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो 17 नवंबर है, यानी कि आपको 17 नवंबर तक आवेदन कर देना है। आवेदन की जो प्रक्रिया है वो ऑनलाइन है। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको वेबसाइट विजिट करना पड़ेगा। वेबसाइट आपको यहाँ पर दिया गया है। इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके आवेदन कर सकते हैं। अब कुछ और जानकारी हमको चाहिए, शैक्षिक योग्यता क्या होनी चाहिए, आयु सीमा क्या होनी चाहिए, आवेदन शुल्क कितना होगा और साथ ही साथ वेतन हमें कितना मिलेगा, इन सारी चीज़ों को भी देख लेते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं शैक्षिक योग्यता की अगर बात करें तो टेंथ पास हैं, ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट है ना, दसवीं पास अगर आप हैं तो भी आवेदन कर सकते हैं सुरक्षा गार्ड की नौकरी के लिए। अगर आप ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। और अगर अधिक जानकारी चाहिए आपको शैक्षिक योग्यता को लेकर के तो नोटिफिकेशन बिल्कुल पढ़ लीजिए। बिना नोटिफिकेशन पढ़े आप आवेदन बिल्कुल मत कीजिएगा। नोटिफिकेशन का पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए पदों के नाम एवं संख्या की बात करें तो कुल पद 321 मैंने पहले ही बता दिया, जिनमें जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर का पद है, सहायक सुरक्षा अधिकारी का पद है और सुरक्षा गार्ड का पद है। इस वैकेंसी का जो नोटिफिकेशन आउट हुआ था वो उनतीस अक्टूबर को आउट हुआ था और इसका जो लास्ट डेट है वो सत्रह नवंबर है, जैसा कि मैंने आपको शुरू में बता दिया। अब कुछ और बातें वो भी देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर आपकी उम्र अधिकतम उम्र 28 वर्ष है तो आप आवेदन कर सकते हैं, उससे ज़्यादा है तो आपको नोटिफिकेशन पढ़ लेना है। कुछ वर्गों को आयु में छूट दी गई है, तो अगर आप उस वर्ग में आते हैं जिसमें आयु में छूट है तो आप आवेदन कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपकी उम्र 28 वर्ष से अधिक है तो बिल्कुल आवेदन मत करिएगा। न्यूनतम आयु 18 होनी चाहिए, अधिकतम 28 होनी चाहिए। अगर सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो लिखित परीक्षा होगी, फिजिकल टेस्ट होगा, उसके बाद आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी बिल्कुल। और सैलरी की बात करें, मुख्य चीज़ तो सैलरी होती है। सैलरी की बात करें तो जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर की सैलरी पैंतीस हज़ार चार सौ है, असिस्टेंट सिक्योरिटी ऑफिसर की जो सैलरी है वो भी पैंतीस हज़ार चार सौ है और सिक्योरिटी गार्ड की जो सैलरी है वो अट्ठारह हज़ार है। तो बिल्कुल सैलरी में कोई दिक्कत नहीं है, आप आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करके आप नौकरी हासिल कीजिए और आपका फ्यूचर जो है वो सुधर जाए। ठीक है, चलिए कुछ और चीज़ें देख लेते हैं। यहाँ पर आप देखिए तो लिखा है कि एप्लीकेशन का जो प्रक्रिया है, आवेदन की जो तरीका है वो ऑनलाइन है, जैसा मैंने आपको पहले बता दिया था। आवेदन शुल्क की बात करें तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस में अगर आप आते हैं तो आपको दो सौ रुपया शुल्क जमा करना होगा। अदरवाइज़ एससी एसटी और अगर आप महिला वर्ग में आते हैं, महिलाएँ हैं, तो बिल्कुल आप बिल्कुल आपको कोई भी शुल्क जमा नहीं करना है, ठीक है। तो एस सी एस टी और महिलाओं को बिल्कुल कोई शुल्क नहीं जमा करना है। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस को दो सौ रुपया आवेदन शुल्क जमा करना होगा। तो दोस्तों बिल्कुल अगर आपको नौकरी चाहिए तो बिल्कुल सत्रह नवंबर तक आप आवेदन कर दीजिए, पढ़ाई करिए, तैयारी करिए, परीक्षा दीजिए, आपका सिलेक्शन पक्का ही आपका सिलेक्शन हो जाएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। अगर ऐसे ही गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड वीडियोज़ आप पाना चाहते हैं, सूचनाएं पाना चाहते हैं, तो बिल्कुल हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि हम गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड वीडियो लगातार लाते रहते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और गवर्नमेंट जॉब के नोटिफिकेशन के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। जय हिंद।